So hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? मेरा नाम भरत और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Realme Buds Air 5 Pro के बारे में। तो इनको यूज़ करते हुए मुझे जो है छः महीने से ज़्यादा का टाइम हो चुका है। कैसा मेरा एक्सपीरियंस रहा इन ईयरबड्स को यूज़ करके, इसके बारे में जो है डिटेल में बात करेंगे। यहाँ पर जो है मैं इनको as a primary device device जो है यूज़ कर रहा हूँ। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो iOS Tech चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए। कोई भी और अदर वीडियो आप देखना चाहते हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके भी बता सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले यहाँ पर जो है बेसिक फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं कि इसके अंदर हमें क्या-क्या देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर छः माइक्स का आपको सेटअप देखने को मिलता है। 40 घंटे का जो है कंपनी क्लेम करती है म्यूज़िक प्ले टाइम और 40 मिली सेकेंड की जो है सुपर low latency मिलती है, जिससे आप गेमिंग में यूज़ कर पाएंगे। तो ये सारे इनके मेन मेन फीचर्स हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपको डुअल डिवाइस यानी कि डुअल ड्राइवर्स मिलते हैं, साथ में डुअल पेयरिंग का भी ऑप्शन मिलता है। 50 डेसिबल तक जो है ए एन सी मिलता है और 360 डिग्री का स्पेशल ऑडियो इफेक्ट भी यहाँ पर आपको मिल जाता है। तो यहाँ पर जो है बेसिक फंक्शंस बहुत अच्छे दिए हुए हैं इस पैकेज के अंदर। फोर ट्रिपल नाइन की प्राइसिंग पर ये लॉन्च हुआ था उस टाइम पे। तो अभी कैसा है, अभी आपको परचेज़ करना चाहिए या फिर नहीं, तो इसके बारे में जो है डिटेल में बात कर लेते हैं। तो ये जो है मैंने एक केस भी इसके लिए लगा दिया था क्योंकि ये पूरा जो है वाइट ग्लॉसी फिनिश के अंदर आता है और बहुत जल्दी इस पर जो है स्क्रैचेस पड़ गए थे, तो इसलिए मैंने इसको पूरा पैक कर दिया है। यहाँ पर एक जो है स्टिकर सा आता है जिसकी वजह से अब ये आसानी से खुलेगा नहीं। जैसे ही मैं खोलूँगा तो अच्छे से ये पैक इसमें रहेगा, तो कोई भी स्क्रैचेस वगैरह इसमें नहीं आएंगे और लाइफ भी बनी रहेगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह का पकड़ने का भी एक ऑप्शन आपको मिल जाता है, तो आप इसको कहीं पर भी लगा भी सकते हैं। जैसे ही हम ओपन करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ग्रीन इंडिकेटर जो है यहाँ पर ऑन हो जाता है, जिससे हमें पता चलता है कि ये पेयरिंग मोड में आ चुके हैं। और यहाँ पर मैं इनको जो है निकाल के दिखाता हूँ। इनका जो है डिज़ाइन भी आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया यहाँ पर देखने को मिलता है, प्रीमियम डिज़ाइन मिलता है। ये स्टेम शेप में आपको जो है ईयरबड्स यहाँ पर देखने को मिलते हैं। फ्रंट साइड से कुछ इस तरह का डिज़ाइन देखने को मिलता है। अ, अगर मैं कहूँ तो ये थोड़ा आईफोन का ही स्टाइल जो है देखने को मिलता है। एप्पल के जो एयरपॉड्स आते हैं कुछ उस तरह का ही डिज़ाइन यहाँ पर फिनिश जो है देखने को मिलती है। इसके अलावा यहाँ पर नीचे की तरफ अगर हम देखें तो यहाँ पर आपको जो है माइक का सेटअप मिलता है। साइड में भी आपको माइक का सेटअप मिलता है इस साइड, और एक शायद इसके अंदर भी फिट किया हुआ है। तो छः माइक्स का सेटअप आपको मिलता है टोटल इसके अंदर। अब मेन जो मेरा पर्पस था इनको परचेज़ करने का वो था कॉलिंग का, जो कि सच में इन्होंने पर्सनली अगर मैं कहूँ तो प्रूव कर दिया है कि ये बेस्ट है इस सेगमेंट में कॉलिंग के लिए। अगर आप कॉलिंग के लिए कोई भी ईयरफोन्स या हेडफोन्स परचेज़ करना चाहते हैं तो आप इन ईयरबड्स के साथ जा सकते हैं। तो इस रेंज में जो है Realme Buds Air 5 Pro ने बहुत ही बढ़िया काम किया है, स्पेशली कॉलिंग के अंदर।
इसके अंदर जो एक्टिव नॉइज़ कैंसिलेशन का जो फीचर है वो बहुत ही अच्छे से वर्क करता है। कान में जैसे ही आप इनको लगाएंगे तो ये ए एन सी मोड में चले जाते हैं। चाहे तो आप ट्रांसपेरेंसी मोड में भी रख सकते हैं, उससे हल्की बहुत बाहर की आवाज़ भी आपको सुनाई देती है। ए एन सी में ऑलमोस्ट 70 टू 80% जो बाहर की नॉइज़ है उसको ये कट कर देता है। तो ए एन सी मोड बहुत ही अच्छे से काम करता है, स्पेशली कॉलिंग के अंदर, तो वहाँ पर आपको कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। अगले ऑप्शन की बात करते हैं जो कि है कॉल, अ, क्वालिटी के बाद, अ, साउंड क्वालिटी। तो साउंड क्वालिटी के मामले में भी इन्होंने बहुत ही बढ़िया काम किया है। मैं ये तो नहीं कहूँगा ये बेस्ट हैं, लेकिन ये सेकंड बेस्ट ज़रूर से आप इनको कह सकते हैं कॉल, अ, साउंड क्वालिटी के मामले में भी। बेस हैवी हैं, यानी कि बेस सेंट्रिक ईयरफोन्स आप इनको कह सकते हैं। बेस पे ज़्यादा फोकस मिलेगा आपको। अ, डिटेल्स जो है ये अच्छी प्रोड्यूस कर लेते हैं, लेकिन और अच्छी हो सकती थी इस प्राइस सेगमेंट के हिसाब से, जैसे अगर मैं ओप्पो से इनको कंपेयर करूं। लेकिन ओवरऑल बढ़िया काम किया गया है इसके अंदर। अ, साउंड जो है बहुत ही अच्छे से प्रोड्यूस कर लेते हैं। यहाँ पर एलडैक का भी आपको सपोर्ट मिलता है, तो साउंड क्वालिटी और भी बढ़िया निखर के आती है यहाँ पर। और 360 स्पेशल ऑडियो वो भी बहुत अच्छे से वर्क यहाँ पर करता है इन ईयरफोन्स के अंदर। बात करूँ अगर मैं इनकी बिल्ड क्वालिटी की, तो बिल्ड क्वालिटी एकदम सॉलिड है। प्लास्टिक फील आपको थोड़ा फील होगा, लेकिन जैसे अगर कभी गिर भी जाते हैं, एक आध बार मेरे से गिरे भी हैं, तो एज सच यहाँ पर कोई स्क्रैचेस वगैरह जो है मेजरली नहीं दिखाई दिए हैं मुझे, और ना ही कोई डेंट्स वगैरह इस पर दिखाई दिए हैं। तो एज सच कोई भी प्रॉब्लम मुझे नहीं आई है अभी तक, छः महीने यूज़ करते हुए हो गए हैं, अच्छे से वर्क कर रहे हैं, उसमें कोई भी प्रॉब्लम मुझे नहीं आई है। तो ईयरफोन्स की जो बिल्ड क्वालिटी है वो बहुत ही बढ़िया है। और यहाँ पर अगर हम इसके अंदर इसको फिट भी कर देते हैं, जैसे हम यहाँ पर अगर इनको प्लेस कर दें, एक सेकंड में इनको यहाँ पर प्लेस करके आपको दिखाता हूँ, तो ये इजीली जो है गिरते नहीं है। ये भी एक चीज़ मुझे इनकी अच्छी लगी है। तो यहाँ पर इजीली ये निकलेंगे नहीं, मैग्नेट जो है इनका बहुत अच्छे से इन्होंने यूज़ किया हुआ है। नीचे की तरफ अगर आप देखें तो यहाँ पर आपको टाइप सी का पोर्ट देखने को मिलता है, यहाँ से आप चार्ज कर सकते हैं। अगर चार्जिंग टाइम की बात करें तो लगभग डेढ़ घंटे में ये फुल चार्ज हो जाते हैं। और उसके बाद अगर आप A N C mode use कर रहे हैं तो लगभग बीस से पच्चीस घंटे के अराउंड आप मान के चल सकते हैं। डिपेंड करता है आप क्या कर रहे हैं, कॉलिंग ज़्यादा कर रहे हैं तो उस इसके अकॉर्डिंग थोड़ा कम हो जाएगा टाइम। अगर सिर्फ गाने सुन रहे हैं तो आपको 25 घंटे के अराउंड विद ए एन सी आपको जो है प्लेबैक टाइम मिल जाएगा। और नॉर्मल मोड है, ए एन सी ऑफ है तो अराउंड थर्टी आवर्स का जो है आपको इससे प्लेबैक टाइम ईजिली मिल जाएगा। तो बैटरी भी इसकी काफ़ी बढ़िया आपको यहाँ पर मिल जाती है प्राइस के हिसाब से। यानी कि ये कह सकता हूँ कि अगर आप रोज़ चार से पाँच घंटे भी यूज़ कर लें तो एक वीक आपका इजीली निकल जाएगा यहाँ पर। तो उस मामले में बैटरी बैकअप भी बहुत ही बढ़िया यहाँ पर दिया गया है। और यहाँ पर फिट एंड फिनिश सब चीज़ बहुत ही अच्छी लगी है मुझे प्राइस के अकॉर्डिंग जो इन्होंने रखी है। तो प्रीमियम तो डेफिनेटली ये फील होता है, इसमें कोई शक नहीं है। और अगर आपको थोड़ा और कम प्राइस पर ही मिल जाए, जैसे अगर forty five hundred, four thousand की रेंज में अगर आपको ये मिल जाते हैं तो मुझे लगता है काफ़ी बढ़िया पैकेज आपको मिल जाता है। इसके अलावा अगर मैं कमियों की यहाँ पर बात करूँ तो एक दो कमियाँ मुझे लगी है।
कि यहाँ पर थोड़ा बहुत कभी कभार जो है कॉल ड्रॉप, जैसे बीच में कभी कभार आवाज़ आना बंद हो जाए, कभी कभार ऐसा हुआ है, या फिर ये कहूँ कि अपडेट्स बहुत ही कम आए हैं इसके अंदर। छः महीने से अगर मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ तो मुझे ज़्यादा अपडेट्स जो इनकी ऐप है उसमें देखने को नहीं मिले, लेकिन ऐप में जो कस्टमाइजेशन है वो बहुत सारे मिल जाते हैं, तो आप उनको यूज़ करके जो है अपना काम चला सकते हैं। सो ओवरऑल ये एक बहुत ही बढ़िया पैकेज यहाँ पर निकल के आता है। प्रीमियम है, इसमें कोई शक नहीं है, आप डेफिनेटली इनको कंसिडर कर सकते हैं। इनका जो है कंपैरिजन आप कौन से ईयर ईयरबड्स के साथ देखना चाहते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिए। कुछ भी और जानना चाहते हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। Thanks for watching this video. iOS Tech channel को ऐसी सपोर्ट करते रहिए। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।